डायरेक्शन बताने के कई सिस्टम हैं। एग्जाम्पल के लिए quadrantal system, 360 degree notation system and boxing of compass system, अर्थात Point of compass. आज हम आपको Boxing of Compass सिस्टम के बारे में बताएंगे। बाकी दो सिस्टम हम पहले बता चुके हैं। आप लोग मैग्नेटिक कैंपस तथा गायरो कैंपस देखे होंगे। इसमें एक सर्कुलर कार्ड लगा रहता है जिसे हम लोग कैंपस कार्ड कहते हैं। आप लोग देखे होंगे कैंपस कार्ड पर बहुत सारा डायरेक्शन लिखा रहता है। वह डायरेक्शन किस प्रकार लिखा जाता है उसी को आपको सीखना है।
ये जो 360 डिग्री का डायरेक्शन होता है, इसमें हम आपको बताए थे ऊपर वाला को नॉर्थ, नीचे वाला को साउथ, इधर वाला को ईस्ट और इधर वाला को वेस्ट बोलते हैं। अर्थात नॉर्थ की ओर यदि आप मूव करें तो आपका राइट हैंड ईस्ट की ओर रहेगा, अर्थात ईस्ट को दर्शाएगा, और लेफ्ट हैंड वेस्ट को दर्शाएगा। आप लोग फिजिकली तौर पर देखिएगा तो आप लोग यहाँ पर चार मेन डायरेक्शन देखें। इसी प्रकार ये जो 360 डिग्री का जो एंगल है डायरेक्शन का, इसको टोटल 32 पॉइंट में डिवाइड किया गया है, अर्थात 32 गो मेन डायरेक्शन का नाम दे दिया गया है। टोटल 360 डिग्री है तो 360 डिग्री में एक एक डिग्री से चलेंगे तो बहुत ज़्यादा हम लोग को डायरेक्शन का नाम हो जाएगा। तो मेनली यहाँ पर 32 जो मेन पॉइंट है उसका विशेष नाम दे दिया गया है, उसी को बोलते हैं Boxing of Compass. डायरेक्शन का यूनिट क्या होता है? What is the unit of direction? Degree and minute. ये आपका oral में पूछा जा सकता है। डायरेक्शन को हम लोग कैसे लिखते हैं? 175 डिग्री या 175 डिग्री 10 मिनट आप लोग लिखते हैं ना। तो oral में एकदम बेसिक बेसिक चीज़ें भी पूछा जाता है और मैक्सिमम लोग बेसिक में ही फंसते हैं। चलिए यह जो कचरा कर दिए इसको हटा देते हैं। हम आपको बताए हैं ये जो टोटल 360 डिग्री का डायरेक्शन रहता है, सबसे ऊपर में ये ट्रू नॉर्थ अर्थात नॉर्थ रहता है। इस 360 डिग्री का जो पूरा सेक्टर है इसको 32 पॉइंट में डिवाइड किया गया है। कितना पॉइंट में? 32 पॉइंट। तो एक पॉइंट के लिए वैल्यू कितना होगा? टोटल 360 डिग्री को 32 पॉइंट में डिवाइड किया गया है। तो कैल्सी से आप लोग 360 डिग्री से सॉरी 360 डिग्री को 32 से डिवाइड कर दीजिए तो ये आपका आएगा 11.25 डिग्री। मतलब एक पॉइंट दूसरे पॉइंट से 11.25 डिग्री सेपरेट रहेगा।
अब यहाँ पर लोगों को नाम याद रखने में थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, तो आपको यहाँ पर समझना है। आप जानते हैं ऊपर वाला नॉर्थ है तो नीचे वाला साउथ। नॉर्थ की ओर मुंह किए, राइट साइड ईस्ट और लेफ्ट साइड वेस्ट। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए यहां पर आपको समझना है, बत्तीस के बत्तीसों पॉइंट रटना नहीं है। आप समझ गए, आसानी से आप सारा चीज को लिख सकते हैं। ट्रू नॉर्थ ये है zero zero zero, east zero nine zero. Exact north और ईस्ट इस दोनों के बीच में कितना डिग्री का एंगल रहेगा? जीरो फोर फाइव। तो एग्जैक्ट नॉर्थ और ईस्ट के बीच में जो जीरो फोर फाइव वाला डायरेक्शन रहता है इसको बोलते हैं नॉर्थ ईस्ट। क्या बोलते हैं? North east. बस ध्यान रखना है, नॉर्थ और ईस्ट के एग्जैक्ट बीच में एकदम मिड पॉइंट को बोलेंगे नॉर्थ ईस्ट। उसी प्रकार एग्जैक्ट साउथ और ईस्ट के बीच में क्या बोलेंगे? South east. South east का 360 डिग्री नोटेशन में कितना डिग्री का वैल्यू रहेगा? नॉर्थ से ईस्ट 90 डिग्री और यहाँ से 45 डिग्री, तो 135 डिग्री। ये आपका है 45 डिग्री, हम समझने के लिए लिख रहे हैं। साउथ और वेस्ट के बीच में क्या रहेगा? South west. साउथ वेस्ट का 360 डिग्री नोटेशन में वैल्यू कितना होगा? साउथ हो गया 180, 180 प्लस 45, 225 डिग्री। नॉर्थ और वेस्ट के बीच में क्या रहेगा? North west. नॉर्थ वेस्ट का वैल्यू कितना होगा? वेस्ट हो गया 270 डिग्री, 270 प्लस 45, ये हो गया 315 डिग्री। अब ये समझ गए। अब इसके बाद बताते हैं। हाँ, और एक चीज आप लोग नोट करते जाइए, काफी इंपॉर्टेंट चीज है और यह oral में पूछा जाएगा और यह हर हाल में आना चाहिए, चाहे आप कैडेट हो, ऑफिसर हो, क्रू हो या डेक पर जो भी वॉच रखते हो, स्पेशली ब्रिज वॉच, तो जिनको वॉच कीपिंग चाहिए उनके लिए भी यह जरूरी रहता है। देखिए यहाँ पर जो सबसे चार मेन डायरेक्शन है वह क्या है? नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट। इसको बोलते हैं कार्डिनल पॉइंट। क्या बोलते हैं? कार्डिनल पॉइंट या Cardinal direction. ध्यान रखिएगा, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट को बोलते हैं कार्डिनल पॉइंट या Cardinal direction.
तो आपका चार पॉइंट यह हो गया। क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है व्हाट इज Cardinal direction या व्हाट इज कार्डिनल पॉइंट, तो आप बताइएगा north south east west. How many cardinal point, cardinal point का कितना नंबर है, तो कितना है चार। चार आपका कार्डिनल पॉइंट है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। उसके बाद आपका आ गया north east south east south west north west. लिख दे रहे हैं north east south east south west और नॉर्थ वेस्ट। इसको बोलते हैं इंटर कार्डिनल। क्या बोलते हैं? इंटर कार्डिनल पॉइंट या inter cardinal direction. Inter cardinal point के को होता है चार, यह भी चार। और यहां पर आप ध्यान दीजिएगा इसका बहुत सारा नाम है, जैसे इसको इंटर कार्डिनल भी बोलते हैं, इसको ऑर्डिनल भी बोलते हैं, ऑर्डिनल पॉइंट या ऑर्डिनल डायरेक्शन। इसको सेमी कार्डिनल भी बोलते हैं, सेमी कार्डिनल पॉइंट या सेमी Cardinal direction. इसको हाफ कार्डिनल भी बोलते हैं, हाफ कार्डिनल पॉइंट या हाफ Cardinal direction, या इसको सब कार्डिनल पॉइंट या सब Cardinal direction भी बोलते हैं। तो अलग-अलग सर्वेयर अलग-अलग टर्म यूज कर सकते हैं, इसीलिए हम यहाँ पर बता दे रहे हैं। फिर वहाँ आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा कि अरे ये तो हम पहला बार सुने हैं। इंटर कार्डिनल के जगह कोई ऑर्डिनल यूज कर देंगे, कोई सेमी कार्डिनल यूज कर देंगे, तो आप लोग कंफ्यूज हो जाइएगा कि लगता है यह दूसरा चीज है। तो ध्यान रखिएगा, inter cardinal, ordinal, semi cardinal, half cardinal, sub cardinal, यह सबके सब एक ही चीज है। और वह क्या है? North east, south east, south west और नॉर्थ वेस्ट। इतना तक तो आप समझ गए। अब आप आइए, थोड़ा सा हम कलर चेंज कर रहे हैं, हम सिर्फ इस क्वाड्रेंट को डिवाइड कर रहे हैं, बाकी जो है आप अपने से कर लीजिएगा। ये है जीरो जीरो जीरो, ये है जीरो नाइन जीरो, बीच में हो गया नॉर्थ ईस्ट। अब आइए यहाँ से यहाँ तक 45 डिग्री, ये आपका है ऊपर वाला एग्जैक्ट नॉर्थ, टी एन हम हटा दे रहे हैं, कुछ लोग कंफ्यूज होंगे इसलिए यहाँ पर सिर्फ एन लिख रहे हैं, ब्लैक, चलो ग्रीन ही रहने देते हैं। नॉर्थ, नॉर्थ से नॉर्थ ईस्ट के बीच में 45 डिग्री का एंगल है, तो नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट के एग्जैक्ट बीच में कितना डिग्री का वैल्यू रहेगा? 22.5, 45 का आधा। तो इसका क्या नाम देंगे? नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट। क्या देंगे? North north east. सबसे पहले ये वाला नॉर्थ का नाम, उसके बाद ये नॉर्थ ईस्ट।
ये हो गया 22.5 डिग्री। अब आप देखिए नॉर्थ ईस्ट और ईस्ट के बीच में यहाँ भी 45 डिग्री का एंगल है, तो इसके एग्जैक्ट जो बीच वाला वैल्यू रहेगा 360 डिग्री नोटेशन में कितना एंगल रहेगा, ये है 45, अब 45 प्लस 22.5 जोड़ लीजिए, पाँच दो सात, चार दो सौ, तो ये हो गया 67.5 डिग्री। इसका क्या नाम देंगे? अभी ऊपर आप नाम कैसे दिए थे, नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट के एग्जैक्ट बीच में आप नाम दिए नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट, ऊपर वाला नॉर्थ पहले लिखें उसके बाद नीचे वाला नॉर्थ ईस्ट। तो यहाँ पर लिखेंगे ईस्ट नॉर्थ ईस्ट, चूंकि इस दोनों के बीच में ईस्ट डायरेक्शन जो है मेन पॉइंट है तो इसका नाम पहले, ऊपर वाला में नॉर्थ जो डायरेक्शन है यह मेन पॉइंट है तो उसका नाम पहले। ये हो गया ईस्ट नॉर्थ ईस्ट, इधर हो गया नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट। उसी प्रकार यदि आपको इधर डिवाइड करना हो तो कैसे कीजिएगा, यहाँ से यहाँ 45, बीच में ये हो गया 22.5। जब आप एंगल में लिखिएगा तो यह हो जाएगा 90 प्लस 22.5 हो जाएगा 112.5 डिग्री। इसका नाम क्या होगा, जैसे आप लोग इधर नाम लिखें वैसे ही आप इधर लिख दीजिए। नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट के बीच में हम लोग नाम रख दिए नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट, तो ईस्ट और साउथ ईस्ट के बीच में हम लोग नाम रख देंगे ईस्ट साउथ ईस्ट। इस दोनों के बीच में मेन पॉइंट है ईस्ट, तो ईस्ट पहले हो गया उसके बाद साउथ ईस्ट, यह हो गया आपका ईस्ट साउथ ईस्ट। उसी प्रकार साउथ और साउथ ईस्ट के बीच में क्या नाम रखाएगा, साउथ साउथ ईस्ट। क्यों? क्योंकि साउथ जो है मेन पॉइंट है, तो ये हो गया साउथ साउथ ईस्ट। यहां तक आप लोग समझ गए। इसी प्रकार आप लोग इधर भी लिख सकते हैं और इधर भी लिख सकते हैं। इस पॉइंट का नाम क्या रहेगा, साउथ साउथ वेस्ट, और इस पॉइंट का नाम क्या रहेगा, west south west. West main point है इसलिए वेस्ट पहले, उसके बाद वेस्ट साउथ वेस्ट। इस पॉइंट का क्या नाम रहेगा, वेस्ट नॉर्थ वेस्ट, और इस पॉइंट का नाम क्या रहेगा, नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट। क्यों? क्योंकि नॉर्थ जो है मेन पॉइंट है इसलिए नॉर्थ, उसके बाद ये वाला नॉर्थ वेस्ट। तो जैसे आप एक क्वार्टर के लिए कर रहे हैं उसी प्रकार बाकी जितना तीन क्वार्टर रहेगा उसमें भी आप वैसे ही कीजिएगा।
तो इतना तक तो आप समझ गए। अब हम आपको और फर्दर डिवाइड करते हैं, क्योंकि आपको चाहिए 32 पॉइंट। 32 पॉइंट में एक पॉइंट 11.25, अभी आप पहुंचे हैं 22.5 पर। इसके बीच में एक डिवीजन और होगा, उसके पहले हम इधर भी बता देते हैं। थोड़ा सा स्लाइड को हम ऊपर करते हैं। देखिए आपका चार गो कार्डिनल पॉइंट है, चार गो इंटर कार्डिनल पॉइंट है। उसके बाद आपने क्या किया, डायरेक्ट कलर चेंज कर रहे हैं। उसके बाद फर्दर आपने और आठ नाम लिखा है। देखिए कौन कौन सा, ये north north east, east north east, देख रहे हैं एक क्वार्टर में दो, तो यहाँ भी दो, दो दो चार, यहाँ भी दो छः और यहाँ भी दो आठ। तो आपके पास इंटरमीडिएट पॉइंट रहता है, अर्थात इंटरमीडिएट डायरेक्शन। इंटरमीडिएट पॉइंट आपका कितना होता है, आठ गो। There are eight number of intermediate point in boxing of compass, या there are eight intermediate point in point system of compass. Compass का जो पॉइंट सिस्टम है उसमें आठ इंटरमीडिएट पॉइंट रहता है, और पॉइंट को आप डायरेक्शन भी लिख सकते हैं। आठ इंटरमीडिएट डायरेक्शन रहता है। Cardinal direction चार गो, Inter-cardinal direction चार गो और इंटरमीडिएट डायरेक्शन आठ गो। अब आपके पास कितना पॉइंट हो गया, आठ पॉइंट, आठ चार बारह पॉइंट, बारह चार सोलह पॉइंट, टोटल बत्तीस पॉइंट चाहिए। अब यहाँ पर सोलह पॉइंट और बनेगा। सोलह पॉइंट और कैसे बनेगा, ये जो सोलह पॉइंट पहले से आप लिख रखे हैं, प्रत्येक के बीच में एक एक और, प्रत्येक के बीच में एक एक और बनेगा, तभी ना एक point eleven point two five value रखेगा। अभी प्रत्येक जो है यहाँ से यहाँ तक ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव है, तो प्रत्येक के बीच में एक एक डायरेक्शन अर्थात एक एक पॉइंट और जाएगा, तभी जो है यह टोटल बत्तीस पॉइंट में बन जाएगा। और आप लोग गूगल पर सर्च मारिएगा Boxing of Compass, तो पूरा बत्तीस पॉइंट का नाम लिख के आपको दे देगा। हम तो यहाँ पर आपको समझा रहे हैं, इसलिए फोटो जो है नहीं लगाए हैं, नहीं तो फिर आप लोग अच्छा से नहीं समझिएगा। जैसे हम आपको अभी लिखना बता रहे हैं वैसे ही लिखिएगा।
अब हम ये जो डायग्राम है इसको थोड़ा बड़ा कर ले रहे हैं, तभी आपको समझने में आसानी रहेगा। कलर भी थोड़ा चेंज कर दे रहे हैं। अभी तक आप जो 16 पॉइंट का नाम देखे हैं वह आसानी से समझ गए हैं, बाकी 16 पॉइंट भी आप आसानी से समझ जाइएगा। जब आप एक क्वार्टर को समझ जाइएगा, बाकी सारा क्वार्टर में आप अपने से लिख लीजिएगा। देखिए कैसे। सबसे पहले हम ऊपर से चलते हैं। ये वैल्यू है 22.5, अब इसके बीच में एक आएगा तभी जो है एक हो जाएगा 11.25। अब देखिए इसका क्या नाम देंगे। अब देखिए यहाँ पर सबसे नियर बाई मेन पॉइंट कौन सा है? मेन पॉइंट रहता है कार्डिनल, तो सबसे नियर बाई कार्डिनल पॉइंट है नॉर्थ, तो इसका नाम हो जाएगा नॉर्थ। और उसके बाद बाई क्या लिखते हैं, नॉर्थ बाई ईस्ट। ये नॉर्थ में है बाई ईस्ट। दूसरा कार्डिनल पॉइंट कौन सा है, इधर ईस्ट, तो ये हो गया नॉर्थ बाई ईस्ट। अब आप आ जाइए इसके अपोजिट, यहां पर इसके नियर बाई कार्डिनल पॉइंट कौन सा है, ईस्ट, तो इसको लिखेंगे ईस्ट बाई नॉर्थ। यह नॉर्थ के ईस्ट में है, तो यहां पर दो नाम लिख दिए, आपको दो और लिखना है, तो एक क्वार्टर में चार हो गया, तो बाकी तीनों में चार चार, तो चार चक्का सोलह पॉइंट हो गया। तो ये दोनों आप आसानी से समझ गए। सबसे ऊपर वाला को लिखेंगे नॉर्थ और उसके बाद बाई ईस्ट, और इधर वाला को लिखेंगे ईस्ट, उसके बाद लिखेंगे by north. Similar other quarter में भी ऐसे ही करेंगे। जैसे यहाँ पर इसको क्या नाम लिखेंगे आप अपने से बताइए। यहाँ पर सबसे नियर बाई मेन पॉइंट कौन सा है, ये वाला कार्डिनल पॉइंट ईस्ट, तो यहाँ नाम लिखा जाएगा ईस्ट, और ईस्ट बाई साउथ, इस क्वार्टर में दूसरा मेन कार्डिनल पॉइंट कौन है, साउथ, तो ये हो गया ईस्ट बाई साउथ। और फिर इस क्वार्टर में यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर सबसे नियर बाई कार्डिनल पॉइंट कौन सा है, साउथ, तो ये हो जाएगा साउथ बाई दूसरा वाला कार्डिनल पॉइंट ईस्ट। उसी प्रकार सभी क्वार्टर में यह हो जाएगा साउथ बाई वेस्ट या यह हो जाएगा वेस्ट बाई साउथ। जो नियर बाई है उसका नाम पहले, उसके बाद दूसरा कार्डिनल पॉइंट। यहाँ पर नियर बाई है कार्डिनल पॉइंट वेस्ट, तो वेस्ट बाई नॉर्थ, और यहाँ पर हो जाएगा नॉर्थ बाई वेस्ट। तो यहाँ तक आप समझ गए हैं। तो एक्स्ट्रा जो कचरा किए हैं उसको हम हटा देते हैं, हमको आपको समझाना था, आप समझ चुके हैं। हटाने से थोड़ा पिक्चर क्लियर रहेगा तो आप भी थोड़ा कंफ्यूज कम होइएगा, नहीं तो गिजबिज होने पर लोग कंफ्यूज होने लगते हैं। आपने यहाँ पर दो पॉइंट का नाम और रख दिया, और आपको दो पॉइंट का नाम और रखना है और इसको समझना है। चूंकि आप रटिएगा तो फिर दो चार दिन बाद भूल जाइएगा और उसके बाद सारा गड़बड़। अब आप सबसे पहले इस पॉइंट पर आ जाइए। अब आप देखिए यह पॉइंट किस दो पॉइंट के बीच में है। एक है नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट और दूसरा है नॉर्थ ईस्ट। इस दोनों में मेन पॉइंट कौन सा है? ये वाला नॉर्थ ईस्ट, ये आपका इस दोनों में ज़्यादा मेन पॉइंट है। तो जो मेन पॉइंट है उसका नाम पहले लिख दीजिए नॉर्थ ईस्ट। और यहाँ पर आप आइएगा तो इस दोनों में देखिएगा तो नॉर्थ ईस्ट ही मेन पॉइंट है, तो यहाँ भी लिख दीजिए नॉर्थ ईस्ट। अब इसके बाद लिख दीजिए बाई, यहाँ भी बाई, नॉर्थ ईस्ट बाई। किस डायरेक्शन से नॉर्थ ईस्ट है? North east by north. North east से बड़ा पॉइंट कौन सा है? नॉर्थ ईस्ट है इंटर कार्डिनल, इससे बड़ा पॉइंट है कार्डिनल, तो यहां पर लिखा गया नॉर्थ। नॉर्थ से यह नॉर्थ ईस्ट की ओर है, देख रहे हैं नॉर्थ से नॉर्थ ईस्ट की ओर है। बस ऐसे आप लोग समझ के रखिएगा तो आपको फिर याद रहेगा। यही आपका समझने का तरीका है। अब इसका नाम क्या रखेंगे? नॉर्थ ईस्ट तो आप लिख दिए, नॉर्थ ईस्ट बाई क्या? ईस्ट। ईस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर है, देख रहे हैं ईस्ट से यह नॉर्थ ईस्ट की ओर जा रहा है। उसी प्रकार इधर क्या हो जाएगा, आपको इस दोनों का नाम रखना है। ये दोनों तो आप रख ही चुके हैं, हम आपको बताए थे ना। यहाँ पर क्या नाम होगा? ईस्ट, और दूसरा बाई साउथ, और यहाँ पर क्या हो जाएगा? साउथ बाई ईस्ट। तो दो नाम तो रखा गया, बाकी बचा यह दोनों। तो यह दोनों का नाम कैसे होगा?
हम आपको अभी बताएं, जो इंटर कार्डिनल पॉइंट है उसी का नाम पहले रख दीजिए, south east by south east by, और उसके बाद देखिए साउथ ईस्ट किस कार्डिनल पॉइंट से है, कार्डिनल पॉइंट आपका यहाँ पर ईस्ट है तो साउथ ईस्ट बाई ईस्ट, और यहाँ पर देखिए साउथ ईस्ट बाई साउथ। तो ये आप समझ गए। उसी प्रकार बाकी सब क्वार्टर में भी लिख दीजिए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं by point कितना आ जाएगा, 16। प्रत्येक क्वार्टर में चार गो, एक दो तीन चार। तो यहाँ पर Boxing of Compass में टोटल 32 पॉइंट आपको मिल गया। यहाँ पर by point कितना है, by point या बाई डायरेक्शन 16। तो टोटल 32 पॉइंट हो गया। कार्डिनल पॉइंट चार गो, इंटर कार्डिनल पॉइंट चार गो, तो चार चार आठ गो, इंटरमीडिएट पॉइंट आठ गो, तो आठ आठ सोलह गो, और by point सोलह गो, तो सोलह सोलह बत्तीस गो। प्रत्येक पॉइंट नियर बाई दूसरे पॉइंट से 11.25 डिग्री अवे रहेगा। एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के बीच की एंगुलर डिस्टेंस 11.25 डिग्री। देखिए टोटल 32 पॉइंट का आपका नाम हो गया। तो इसको बोलते हैं पॉइंट सिस्टम ऑफ कैंपस या Boxing of Compass. और जो आप लोग मैग्नेटिक कैंपस देखते हैं, शिप में मैग्नेटिक कैंपस या गैरो कैंपस रहता है, उसमें कैंपस कार्ड लगा रहता है, आप लोग देखे होंगे ऐसा नाम लिखा रहता है। कार्ड में इसी प्रकार डायरेक्शन भी लिखा रहता है। तो आप डायरेक्शन के बारे में अच्छा से समझ गए होंगे। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।